Good morning friends, welcome back to our channel Dhriti and mom's creation. आज दो केक का ऑर्डर है, इसीलिए फटाफट हम चॉकलेट को मेल्ट कर ले रहे हैं और गार्निश के लिए चॉकलेट बना ले रहे हैं। और यहाँ क्रीम ले लिए हैं और इसमें दो चम्मच कोको पाउडर मिला ले रहे हैं और इसके बाद क्रीम को बीट करके क्रीम रेडी कर लेंगे। यहाँ मेरा केक बेस रेडी है चॉकलेट का और इसमें हम पानी लगा दे रहे हैं। ये सिर्फ पानी है, इसमें कोई शुगर नहीं है क्योंकि केक बहुत ही मीठा हो जाता है। और इसमें चोको चिप्स डाल देंगे। अब पाइपिंग बैग में क्रीम लेकर के केक के चारों तरफ लगाएंगे और उसके बाद केक को स्मूथ करेंगे तो बहुत ही सुंदर स्मूथ हो जाता है और इसका फिनिशिंग भी बहुत अच्छा आता है। अब इसको हम केक के प्लेट में शिफ्ट कर ले रहे हैं। अब इसमें चॉकलेट गनाश डाल दे रहे हैं। चॉकलेट को मेल्ट करके उसमें न्यूट्रल जेल और थोड़ा सा गर्म पानी मिला करके हम गनाश बना लिए हैं। अब इसको नोज़ल से थोड़ा डेकोरेट कर ले रहे हैं। मेरा चॉकलेट भी रेडी हो गया है। इसको अभी हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे और जो थोड़ा बहुत बाकी रहेगा दूसरा केक करने के बाद इसको फिर रेडी करेंगे। और अभी इसमें थोड़ा सा ईटेबल ग्लिटर लगा दे रहे हैं। हम दूसरा केक रेडी कर रहे हैं। ये वैनिला प्रीमिक्स से बनाए हैं और इसमें पाइनएप्पल चॉकलेट केक बनेगा तो क्रीम लगा ले रहे हैं। पाइनएप्पल क्रस्ट डाल दे रहे हैं। अब इसमें चोको चिप्स भी दे दिए।
फिर से पाइपिंग बैग में क्रीम लेकर के इसको भी उसी तरह से स्मूथ कर लेंगे। ये टू tyre cake बनेगा, दूसरा केक भी इसी तरह से रेडी कर लेंगे। ऊपर वाला केक ये भी रेडी हो गया है। अभी हम इसको शिफ्ट कर ले रहे हैं केक के ऊपर और इसमें भी हम रिबन लगा लेंगे। अब ये वाइट चॉकलेट का इसमें गार्निश देना है तो वाइट चॉकलेट को मेल्ट कर ले रहे हैं। अभी इसमें थोड़ा सा कलर मिला करके कलरफुल चॉकलेट बन रहा है, हार्ट शेप का ही। अब इसको हम, मेरा चॉकलेट भी रेडी हो गया, अभी इसको डेकोरेट कर लेते हैं। बस मेरा दोनों केक रेडी है, इसमें और ये बिस्किट लगा दे रहा है चॉकलेट केक में। कैसा लग रहा है आप लोग बताइएगा, केक कैसा बना, इसमें नाम लिख दिए। बस हमारा दोनों केक रेडी है। आज की वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में। बाय।